Hello friends, aimless routine के और एक एपिसोड में आपका स्वागत है। तो आज हम और एक ऐप के बारे में बात करने वाले हैं, जिससे हम पैसा कमा सकते हैं। आपने देखा होगा कि जितने भी मैक्सिमम ऐप्स है जो दावा करते हैं पैसा कमाने का, वो एक तो उसका जेन्युइनिटी का पता नहीं चलता कि वो जेन्युइन होते हैं कि नहीं करके। और दूसरी बात यह है कि वो कितने वक्त में यानी आपको जो अमाउंट स्पेसिफाइड अमाउंट है वो दिला सकते हैं। तो आज हम एक ऐसे ऐप के बारे में बात करने वाले हैं जिसका नाम है वेट फॉर अ सेकेंड हाँ toluna. तो toluna एक ऐप है जिसका काम सिर्फ survey लेना है। तो ये सर्वेज कभी यानी डेमोग्राफ के हिसाब से होते हैं, कभी प्रीमियम सर्वेज होते हैं कि क्विक सर्वेज होते हैं, फ्लैश सर्वेज होते हैं। आपको ये सर्वेज दे के पॉइंट्स Earn करना पड़ता है। तो आप जैसे देख रहे हैं कि यहाँ पे दो तीन टाइप के सर्वेज हैं। अब एक survey लोड हो रहा है। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक आईडी लिखी हुई है, उसके बाद में कितने पॉइंट्स मिलने वाले हैं और कितने मिनट का वो survey है यहाँ पे दिखता है। तो हम इसके डेप्थ में तो नहीं जाएंगे survey के कि यानी कैसे काम करता है। अगर आप स्टार्ट survey कर दोगे तो वो survey स्टार्ट हो जाएगा। तो ऐसा है। तो फ़िलहाल जो मेरे पास जो पॉइंट बैलेंस है वो है आठ हज़ार दो सौ पचास। तो इसमें वक्त कितना लगता है, तो जो मुझे वक्त लगा है दोस्तों, यानी फाइव हंड्रेड रुपीज़ कमाने के लिए, वो मुझे एटलीस्ट तीन से चार महीने का वक्त तो लगा ही है, क्योंकि आपको यहाँ पे पॉइंट्स रिडीम करने पड़ते हैं और हर एक रिडेम्पशन का एक अलग ही यानी जैसा अमेज़ॉन हो गया, पेपाल हो गया, इनके खुद के यानी रिडेम्पशन पॉइंट्स होते हैं कि वो कितने पॉइंट्स में रिडेम करने वाले हैं करके। अब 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 हम ये रिडेम्पशन क्या बोलते हैं विंडो में आए हैं। वैसे जो ऐप का जो यूज़र इंटरफेस है वो बहुत ही इजी है यूज़ करने के लिए, आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं जाएंगी ये ऐप यूज़ करने को। और आप देख सकते हैं कि यहाँ पे अमेज़ॉन का अगर आप पाँच सौ रुपये का कूपन निकालना चाहते हो तो आपको फिफ्टी थाउजेंड पॉइंट्स लगेंगे। नायका का टू हंड्रेड रुपीज़ का कूपन निकालना चाहते हो तो नाइनटीन थाउजेंड एट हंड्रेड लगेंगे। वैसे ही पेपाल का अगर आपको जो ये रिडेम्पशन पॉइंट्स है वो डायरेक्ट अपने बैंक में ट्रांसफ़र करना है तो उसके लिए फिफ्टी वन थाउज़ेंड पॉइंट्स लगेंगे। तो और भी बाकी सब कूपन कूपन्स है यहाँ पे जो कि जेन्यून है। मैं ये दावे से कह सकता हूँ क्योंकि मैं ये ऐप बहुत समय से यूज़ करता आ रहा हूँ। बस ये ऐप उन लोगों के लिए ठीक है कि जो यानी खाली है फ़िलहाल, जो कुछ कर नहीं रहे हैं, जिनको एक अर्निंग का एक सोर्स चाहिए नहीं तो एटलीस्ट आप दिन के फिफ्टीन टू थर्टी मिनट्स दे के भी यानी कुछ अगर पॉइंट्स कमाए तो यानी तीन चार महीने में फुकट के आपको पाँच सौ रुपये आ रहे, कुछ वक्त दे के, फुकट के नहीं बोल सकते हैं, कुछ वक्त दे के आपको पाँच सौ रुपये मिल रहे हैं तो इसमें और यानी क्या ही बोल सकते हैं। तो यहाँ पे इसका जो मेन डिसएडवांटेज है कि इसके जो पॉइंट्स है वो एक साल बाद, एक साल की वैलिडिटी रहते उसके बाद में वो यानी एक्सपायर्ड हो जाते हैं तो डिडक्ट हो जाते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं मैं ये ऐप कंटिन्यू यूज़ तो नहीं करता हूँ तो ये जितने भी पॉइंट्स हो मेरे डिडक्ट हो गए हैं। और इसमें एक लकी ड्रॉ भी रहता है आईफोन का, वो तो अभी तक मिला नहीं, कभी मिलेगा भी नहीं ऐसा लगता है, क्योंकि वो तो लॉटरी सामान है। और जो मेन जो चीज़ मैं दिखाना चाहता हूँ दोस्तों वो है आ, मेरे पास सचमुच के पैसे आए हैं कि नहीं करके। तो ये जो है पेपाल का पेपाल का जो रिडेम्पशन कोड है ये प्रोसेस हुआ था मुझे एट दिसंबर ट्वेंटी सेवनटीन को। और मैं पेपाल के थ्रू ये बता सकता हूँ कि ये पैसे मुझे आए हैं, यानी एक आपको इमेज दिखा दूँगा उसकी अपना पेमेंट की। तो ये था ऐप का थोड़ा सा दर्शन। और आप, आपका जितना भी यानी आप अगर फेक का ईमेल यूज़ कर ले, कर रहे हैं इसके लिए तो जो दूसरा जो मेन जो ईमेल है, जैसा कि पेपाल सिर्फ जो पेमेंट लेता है वो ईमेल के थ्रू ही ट्रांजैक्शंस होते हैं। तो आप ध्यान रखिए कि अपना जो ईमेल एड्रेस डालते हैं ट्रांजैक्शन के लिए वो सही ईमेल एड्रेस डालें, क्योंकि अगर गलत होता है और इतने सारे पॉइंट आपके फिर यानी किसी यानी चले ही जाएंगे, आप उसको रिकवर नहीं कर सकते हैं। तो ये बहुत ध्यान देने वाली बात है यहाँ पे। और और हाँ, इसके जो सर्विस जो रहते हैं ना वो यानी काफ़ी टाइम कंज्यूम कंज्यूमिंग होते हैं। आपको जो सर्विस में लिखा हुआ है कि यहाँ पे इतने मिनट लगेंगे उतने मिनट लगेंगे, कोई कोई सर्वे इतने बड़े होते हैं कि वो एटलीस्ट आपके थर्टी मिनट्स लेते ही है। तो आपको उतना टाइम देना होगा क्योंकि सर्वे कंप्लीट करने के लिए। और यहाँ पे मैक्सिमम जो पॉइंट्स मिलते हैं वो दो हज़ार भी रहते हैं, तो दो हज़ार पॉइंट्स के आपको सर्विस मिल भी सकते हैं। और और एक नेगेटिव बात यह है कि ज़रूरी नहीं कि हर एक सर्वे आपको मिला और आपने उसका डेमो दिया, नहीं तो कुछ थोड़ा फील करते गए, तो ये ज़रूरी नहीं है कि आ, हाँ तो मैं कह रहा था दोस्तों कि अगर आप कोई सर्वे फील करते हैं, फिल आउट करते हैं और बीच में वो कैसा है कि ये एक अगर आप सर्वे कोई स्टार्ट करते तो एक वो आपसे यानी एलिजिबिलिटी देखता है कि आप सर्वे के लिए फिट बैठते हैं कि नहीं। तो मैक्सिमम टाइम ऐसा होता है कि सर्वे नहीं मिल पाता है आपको, तो आपको कंटिन्यूस ट्राई करना पड़ता है कि जो भी सर्वे है आप उसको फिल आउट करें करके। तो अगर आप उसको फिल आउट करते हो और एंडिंग तक आप सर्वे बराबर दे देते हैं तो आपको वो पॉइंट्स गेन होते हैं। तो उसी प्रकार से वो पॉइंट्स गेन होते होते फिर आप fifty thousand, fifty one thousand तक पहुंच जाएंगे तो आप रिडीम कर सकते हो उसको। तो और, और तो कुछ बात नहीं है इस ऐप में। और हाँ, और है ये जो प्रोग्राम है earn twenty thousand points per month by joining consumer insight program. तो ये प्रोग्राम मैंने अभी तक इसलिए ज्वाइन नहीं किया है क्योंकि ये आपका डाटा स्टैट्स कलेक्ट कर सक करता है। अगर आप परमिशन दें तो ये आपका डाटा स्टैट कलेक्ट करता है। अगर आपको लगता है कि आपकी प्राइवेसी उतनी है नहीं और आपका डाटा यानी उतना कुछ मोल भाव का नहीं है तो आप ज़रूर करिए। बट अगर आप बहुत ही सिक्योर इंसान हैं और आप आ, सोचते हैं कि प्राइवेसी यानी रहनी चाहिए, आपका कोई डाटा देखना नहीं चाहिए, क्योंकि ये कैसे है कि अगर आप फ़ोन में अपने परमिशंस दे देते हैं कि आप हमारे डेमोग्राफ्स चेक कर सकते हो तो हमें पता नहीं रहता कि उसके अलावा भी क्या हो रहा है। जैसे आजकल आप न्यूज़ देखते होंगे कि फ़िलहाल तो आ, क्या बोलते हैं, गूगल और फेसबुक पे भी यानी इल्ज़ाम लगते आ रहे हैं कि आप जो यूज़र का डाटा है वो यानी संभाल के नहीं रखते, डाटा लीक होता है, इसमें बहुत यानी चांसेस रहते हैं। तो आप ये जो प्रोग्राम है कंज्यूमर इनसाइट प्रोग्राम, वो अपने ही यानी रिस्क पे एक्टिवेट कर सकते हैं, ज्वाइन कर सकते हैं। तो अगर आप तो ये जो साइट अवेलेबल है toluna की, एक तो वेबसाइट अवेलेबल है और दूसरा ऐप अवेलेबल है, मैं दोनों के लिंक दे दूंगा अपना यानी डिटेल्स में। तो आप बताइए कि ये वीडियो आपको कैसा लगा और लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। और मैं ऐसे ही यानी कुछ ऐप्स या रिव्यूज़ के प्रोडक्ट वगैरह का यानी ढूंढ के लेते आ, ढूंढ के लाते जाऊंगा आपके सामने। Till then good bye, have good day, good night.